Hello everyone, I am Aastha, welcome करती हूँ आप सभी का अपने YouTube channel government job genuine notification. आज इस वीडियो में हम जिस वैकेंसी के बारे में बात करेंगे वो है assistant steno and nurse post के लिए। ऑल इंडिया जॉब रहेगी, ऑल इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई कर सकेंगे, परमानेंट पोस्ट रहेंगी। न्यू जो notification है वो इसका रिलीज़ हुआ है। एप्लीकेशन आपको ऑनलाइन अप्लाई करना होगा। लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगी, वहां से आप इसके ऑनलाइन अप्लाई भी कर सकेंगे और डिटेल notification चेक भी कर सकेंगे। सबसे अच्छी बात है कि यहाँ पर आपको एप्लीकेशन फ़ीस पे नहीं करनी होगी। आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हो, मेल फीमेल कैंडिडेट हैं आप या किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, आपको एप्लीकेशन फ़ीस पे नहीं करनी है किसी भी कैंडिडेट को। सैलरी की बात करेंगे तो यहाँ पर डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट के लिए भर्ती है, सो सैलरी भी डिफरेंट रहेगी, लेकिन यहाँ पर आप स्क्रीन पर देख सकते हैं उनचास हज़ार पर मंथ तक आपकी सैलरी रह सकती है। ओके, सो अप्लाई करने से पहले डिटेल notification आप चेक कर लीजिएगा, केयरफुली रीड कीजिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। चलिए अभी हम इसका जो notification है वो क्लियर करते हैं। सो, ये जो notification है N P C I L nuclear power corporation of India limited की तरफ से, और यहाँ पर हम सबसे पहले इंपॉर्टेंट डेट देखेंगे। जो ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्टिंग हो रहे हैं, स्टार्ट हैं, एक मिनट, जो ऑनलाइन एप्लीकेशन आप यहाँ पर अप्लाई कर सकेंगे 10 फरवरी 2022 से, यानी आज से इसके ऑनलाइन application start हो चुके हैं। एंड जो लास्ट डेट रहेगी वो है 2 मार्च 2022 तक ऑनलाइन अप्लाई कर सकेंगे। Cut off date of age eligibility, जो एज काउंट की जाएगी, क्वालिफिकेशन रहेगी आपकी, जो भी रिक्वायरमेंट है वो उसकी जो कट ऑफ डेट रहेगी वो 2 मार्च 2022 है। 2 मार्च 2022 के बेस पर यहाँ पर काउंट की जाएगी। आप यहाँ पर देखेंगे सारे यहाँ पर पॉइंट्स दिए गए हैं, important info, apply, download form अंदर। सो यहाँ पर हम देखेंगे, सबसे पहले जाएंगे इंपॉर्टेंट इन्फो में। इंपॉर्टेंट इन्फो में से हम इंपॉर्टेंट डेट सबसे पहले हमने क्लियर कर ली है। अब हम एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखेंगे। तो इसमें जो पोस्ट रहेगी साइंटिफिक असिस्टेंट सी के लिए safety supervisor की जो पोस्ट रहेगी, इसमें डिप्लोमा इन इंजीनियरिंग मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल से, या फिर आपने बीएससी किया हो, BSc with a combination of subject physics, chemistry and mathematics से अगर आपने बीएससी किया हुआ है, minimum 50% marks in diploma in engineering या बीएससी, एंड 1 ईयर डिप्लोमा या सर्टिफिकेट आपके पास है इंडस्ट्रियल सेफ्टी का, and candidate should have 4 year of यहाँ पर एक्सपीरियंस इस पोस्ट के लिए रिक्वायर्ड है। सो, अगर आपके पास ये जो रिक्वायरमेंट रखी गई है उसको आप फुलफिल करते हैं तो साइंटिफिक असिस्टेंट सी के लिए यानी सेफ्टी ऑफ सुपरवाइजर के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
नेक्स्ट है नर्स के लिए। नर्स के लिए यहाँ पर ट्वेल्थ पास मांगा गया है और ट्वेल्थ के साथ में अगर आपने मिडविफरी जो नर्सिंग के थ्री इयर्स के कोर्स होते हैं, डिप्लोमा कोर्स होते हैं, वो अगर आपने किए हुए हैं तो अप्लाई कर सकते हैं, या बीएससी नर्सिंग की हुई है तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं, या फिर नर्सिंग के certificate with three year experience अगर आपके पास है और नर्सिंग का सर्टिफिकेट है आपके पास ए, तो इसमें अप्लाई कर सकते हैं, या nursing assistant class third and above from the armed forces. So यहाँ पर ये क्लियर दिया गया और आपका रजिस्ट्रेशन होना चाहिए सेंट्रल या state nursing council in India में, तो यहाँ पर नर्स पोस्ट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। असिस्टेंट ग्रेड फर्स्ट के लिए यहाँ पर मांगा गया है एनी ग्रेजुएट, बैचलर डिग्री आपने की है किसी भी सब्जेक्ट से, किसी भी स्ट्रीम से मिनिमम 50% मार्क्स के साथ, तो आप यहाँ पर स्टेनो एंड असिस्टेंट के लिए अप्लाई कर सकते हैं। असिस्टेंट के लिए टाइपिंग मांगी गई है 30 word per minute in English typing रहेगी जो कि पीसी पर रहेगी। कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा यहाँ पर। इसके अलावा अगर आप स्टेनो के लिए अप्लाई करते हैं तो यहाँ पर आपकी स्पीड रखी गई है 80 word per minute in English stenography में and speed of 40 word per minute in English typing. इसमें टाइपिंग और शॉर्ट हैंड जो होता है स्टेनोग्राफी उस वो रहेगा यहाँ पर, और जो असिस्टेंट की पोस्ट रहेगी यहाँ पर ओनली टाइपिंग रहेगी और कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट होगा। सो, यहाँ ये हमने एलिजिबिलिटी देखी। अब एज लिमिट देखेंगे। एज लिमिट 18 से 35 साल, 18 से 30 साल और 21 से 28 साल रखी गई है। पोस्ट वाइज आप देखेंगे जनरल कैंडिडेट के लिए है। अगर आप रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपको रिलैक्सेशन मिलेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कैटेगरीज वाइज आपके रिलैक्सेशन कितने ईयर्स तक का आपको यहाँ पर मिल सकता है। सो आप जिस भी पोस्ट पर सॉरी uh, जिस भी कैटेगरी से आप बिलोंग करते हैं आप अपना यहाँ पर चेक कर लीजिएगा। इसके बाद नेक्स्ट देखते हैं यहाँ पर सैलरी। तो सैलरी साइंटिफिक असिस्टेंट सी के लिए एंड नर्स के लिए और असिस्टेंट ग्रेड फर्स्ट के लिए, nurse and scientist scientific assistant के लिए चवालीस हज़ार नौ सौ रहेगी। लेवल सेवन से अलाउंस एंड प्लस इसमें आपके जो भी अलाउंसेस रहेंगे वो भी रहेंगे। एंड जो असिस्टेंट पोस्ट रहेगी स्टेनो की रहेगी वो पच्चीस हज़ार पाँच सौ रहेगी plus allowances as admissible. So यहाँ पर जो सैलरी रहेगी आपकी अच्छी खासी सैलरी रहने वाली है। एंड नेक्स्ट यहाँ पर हम देखते हैं सिलेक्शन प्रोसेस। सिलेक्शन प्रोसेस तो इसमें साइंटिफिक असिस्टेंट सी यानी safety supervisor के लिए रिटन एग्जाम होगा और इंटरव्यू होगा। नर्स के लिए रिटन एग्जाम होगा जिसमें आपका प्री टेस्ट होगा प्लस एडवांस टेस्ट होगा और उसके बाद स्किल टेस्ट होगा। असिस्टेंट पोस्ट के लिए एंड स्टेनो पोस्ट के लिए रिटन एग्जामिनेशन होगा जिसमें कि आपके प्री टेस्ट और advance test plus skill test. Okay, अब यहाँ पर डिटेल में दिया गया है सिलेक्शन प्रोसीजर से रिलेटेड कितने मार्क्स का होगा। हंड्रेड एमसीक्यूज टाइप्स क्वेश्चन रहेंगे, टू आवर्स का आपको टाइमिंग दिया जाएगा। सभी पोस्ट के हिसाब से यहाँ पर आपका सिलेबस भी दिया गया है।
सो, जिस भी पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हैं यहाँ से आप सिलेबस भी चेक कर सकते हैं। प्री टेस्ट जो आपका रहेगा, एडवांस टेस्ट रहेगा जिन पोस्ट के लिए, क्योंकि जो फर्स्ट पोस्ट है safety supervisor उसमें तो आपका ओनली रिटन एग्जाम होगा, एक ही रिटन एग्जाम होगा और साथ में इंटरव्यू होगा। इसके बाद जो बाकी की जो पोस्ट है उसके लिए आपका रिटन एग्जाम होगा और रिटन एग्जाम टू पार्ट्स में होगा, pre exam and advance test. उसके बाद आपका जो भी स्किल टेस्ट रखा गया है, टाइपिंग टेस्ट वगैरह रहेगा वो रहेगा। ओके, सो अगर आप इसमें अप्लाई करते हैं, इसका डिटेल notification आप चेक कर लीजिएगा, लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कीजिए। Thank you.